Hello, we are discussing test number 27। Uh, बहुत इंटरेस्टिंग टेस्ट है क्योंकि यहाँ पे आपको ज्योग्राफी uh, के भी कॉन्सेप्ट्स पता चलेंगे और थोड़ा सा एनवायरनमेंट भी है, दोनों मिला हुआ है, ठीक है। तो let's begin directly with the question. और आपको दिख रहा होगा कि that we have discussed so many test. तो आपको uh, कैसे पीवाईक्यू को यूटिलाइज करना है, कैसे अगर क्वेश्चंस जो आपको नहीं आते हैं उसको कैसे बनाना है, that we are trying to solve. अगर आपका नॉलेज बेस लिमिटेड है तब भी आप ऑप्शन से उसको कैसे कर पाएँगे, that we are trying to do, और यही हमारा टारगेट रहा है थ्रू आउट, ठीक है। तो let's move. In the context of global prices, Brent crude oil is frequently referred to in news. Brent crude oil news में काफी चल रहा था उस वक्त, uh, दाम ऊपर नीचे हो रहा था। What does this imply? It's a major classification of crude oil. तो ये तो ब्रेंट क्रूड ऑयल है, तो इतना तो आपको पता है कि major classification of crude oil, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होगा। It is source from North Sea. अब तो लग सकता है कि भाई नॉर्थ सी से होता है कि कहाँ से होता है, कंफ्यूजन हो सकता है कुछ लोगों को, ठीक है। It does not contain sulphur. अब ये थोड़ा सा अगर आपको स्पेसिफिकली नहीं पता है और गेस करना है तो सल्फर मतलब जनरली ऑयल में होता है, तो it does not contain sulphur वाले स्टेटमेंट को काटेंगे। देखो ये डज नॉट कंटेन सल्फर, इसको काटे, ये जो कट गया, ये कट गया, ठीक है। अब बचा ये दोनों। अब देखो it's a major classification of crude oil तो हम मारेंगे ही, है ना, क्योंकि वो है। और ये वाला डाउट ही खत्म हो गया कि it is not source from North Sea, तो इसका मतलब नॉर्थ सी भी होता, आंसर क्या हो गया, बी। तो आप बात समझिए कि मतलब थोड़े से नॉलेज से you will be able to solve this question. उसके बाद थोड़ा सा देख लेते हैं, दो टाइप का, एक, एक बार फिर से आया था क्वेश्चन वेस्ट। अब जैसे एक बार ब्रेंट क्रूड ऑयल आया 2011 में, फिर 2020 में आ गया था वेस्ट टेक्सास। तो ये ब्रेंट क्रूड ऑयल क्या है, ओरिजिन क्या है, North Sea between Seattle and Norway. और ये क्या है, वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट, ये भी क्लासिफिकेशन है जो कि US oil fields primarily in Texas, ये सब यूएस ऑयल फील्ड, ठीक है। Most oil pricing two by third of all is price using Brent oil, मतलब कि ज्यादातर जो है प्राइसिंग जो है वो ब्रेंट क्रूड ऑयल की बेसिस पे होती है। और जो benchmark prices for one third of the oil production, मतलब कि तो इसका मतलब क्या हो गया कि ब्रेंट क्रूड ऑयल का जो ज्यादातर जो है प्राइसिंग ब्रेंट क्रूड ऑयल के बेसिस पे होती है, ठीक है। Produce near the sea so transportation cost significantly lower. तो ब्रेंट क्रूड ऑयल का ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट लोअर क्यों है, क्योंकि सी के नियर ही प्रोडक्शन होता है। प्रोड्यूस इन लैंडलॉक्ड एरियाज, ये देखो कितना इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट जो क्लासिफिकेशन है तो ये लैंड एरिया में होता है, जिसके जिसकी वजह से कॉस्ट ट्रांसपोर्टेशन का ज्यादा हो जाता है। OPEC, a group of 13 of the most powerful oil exporting countries, use Brent oil. अब देखो जो सबसे इंपॉर्टेंट है उसलिए तो टू थर्ड है ना, क्योंकि ओपेक ही सबसे ज्यादा प्रोड्यूस करती है, तो ओपेक जो है वो ब्रेंट क्रूड ऑयल का बेंचमार्क यूज करती है। और यूनाइटेड स्टेट्स में, यूएस में West Texas intermediate model pricing के लिए होता है, ठीक है। तो ये दोनों, ये क्लासिफिकेशन हो गया, आपको समझ में आ गया क्या करना है।
Brent crude oil does not contain some, does contain some sulfur, although it is considered a sweet crude oil. अच्छा, तो इसको क्या कह सकते हैं? स्वीट क्रूड ऑयल भी कहते हैं, meaning it is relatively low sulphur content, मतलब लो होगा, नहीं होना बहुत, अ, बहुत एक्सट्रीम स्टेटमेंट हो गया, लो होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। What is the difference between CFL and LED lamp? अब देखो ये तो डे टू डे लाइफ का क्वेश्चन है, देखते हैं। They produce light, a CFL uses mercury vapour and phosphor, while LED lamp uses a semiconductor material. LED lamp आपको पता है कैसा होता है, है ना, उसमें चिप वगैरह अंदर लगे होते हैं, तो ये सही लग रहा है, मतलब मरकरी वेपर, ये सीएफएल आप फिलिप्स वाला जो है वो, वो सीएफएल बल्ब होता है, ठीक। The average life span of CFL is much longer than, अब देखो लॉन्गर भी लिखता तो भी काम चल जाता, पर जान मुझ के अगर तुम ऐसे देखना upsc के स्टेटमेंट्स में ऐसे स्टेटमेंट्स को एम्फसाइज किया जाता है और गलत होता है। अब लॉन्गर भी लिखता तो चलेगा, पर मच लॉन्गर लिख दिया है तो भाई यू शुड बी थोड़ा सा लिटिल इंट्यूटिव कि भाई सही में ये स्टेटमेंट सही है क्या। और इन जनरल आपको देखोगे कि एलईडी एडवांस वर्जन है, तो एलईडी एडवांस वर्जन है तो इसका मतलब क्या हो गया कि उसका लाइफ लॉन्गर होगा, ठीक है। तो average life span of CFL is much longer than LED, तो ये तो काट देंगे, तो टू कटा टू कटा, ठीक है, तो बचा ये दोनों। अब देखते हैं, a CFL is less energy efficient as compare to LED lamp, सही बात है, सीएफएल जो है लेस एनर्जी एफिशिएंट होता है, तो आंसर क्या हो गया सी, ठीक है। कॉम्पैक्ट फ्लोरोसेंट लैम्प, ठीक है। The function of heavy water in nuclear reactors, heavy water का क्या होता है काम कि, अ, जो न्यूट्रॉन्स है, जैसे मान लो रिएक्शन में क्या होता है, थ्री न्यूट्रॉन्स निकले, मान लो, अ, एक होता है फिसाइल होता है, एक फर्टाइल होता है, ठीक है। फर्टाइल अगर है तो वो ज्यादा अच्छा फ्यूल है, तो न्यूट्रॉन्स निकलता है न्यूक्लियर बम, मान लो न्यूट्रॉन्स निकला और ये न्यूट्रॉन जाके फिर जो फ्यूल है उसको जो है फिर से एक्टिवेट कर देता है, मतलब कि एक चेन रिएक्शन आपने देखा होगा, ठीक। तो बेसिकली क्या होता है कि इलेक्ट मतलब आपका रिएक्शन जो है के फैक्टर एक बोलते हैं, के factor is equal to one होता है, के फैक्टर लेस देन वन होता है, ग्रेटर देन वन होता है। ग्रेटर देन वन में अनकंट्रोल हो सकता है, तो इसलिए हम न्यूट्रॉन को अब्जॉर्ब करना चाहते हैं ताकि वो फर्दर चेन ना क्रिएट करे, तो जिसकी वजह से जो है हैवी वाटर का यूज होता है और ये जो है slow down the speed of neutron. अच्छा, हैवी वाटर क्या करता है, अब देखो यहाँ पे दो चीज मैं समझाऊँगा, आ-, आप फिर से सुनना कि न्यूक्लियर रिएक्टर्स में एक होगा कि, अ, जैसे कैडमियम रॉड ये सब कुछ कुछ होगा, एक कुछ होगा कि न्यूट्रॉन्स को एब्जॉर्ब कर लेगा, पर आपको रिएक्शन करवाने के लिए ही, मतलब when you want the reaction to happen in the first place, तो आपको न्यूट्रॉन को स्लो डाउन करना पड़ेगा, अदरवाइज वो रिएक्शन में पार्ट नहीं ले पाएगा। तो हैवी, और ये कैसा था, मोमेंटम ट्रांसफर की वजह से, क्योंकि हैवी वाटर का मतलब कि सेम टाइप का मास होता है, तो मोमेंटम ट्रांसफर की वजह से न्यूट्रॉन्स को स्लो डाउन किया जाता है ताकि रिएक्शन में पार्ट करे, ठीक है। तो हैवी वाटर का क्या काम है, the function of the heavy water in the nuclear slow down the speed of neutron, increase the speed of neutron तो नहीं, क्योंकि हम कम कर कूल। अब देखो increase the speed of neutron, decrease the, इन दोनों में सब लग रहा है। सिमिलरली प्लेस स्टेटमेंट तो इन दोनों में से आंसर होना चाहिए। कूल डाउन द रिएक्टर नहीं, उसके लिए अलग चीज है। स्टॉप द न्यूक्लियर है, ये तो एकदम बेकार है। तो अब आप देखो, अगर आपको आइडिया नहीं भी है देन ऑल्सो ये दोनों स्टेटमेंट में से आप आंसर ये करोगे, और थोड़ा भी न्यूक्लियर रिएक्टर के बारे में पता होगा तो न्यूट्रॉन जो है, न्यूट्रॉन का स्पीड स्लो डाउन करने के लिए हैवी वाटर का यूज किया जाता है, ठीक है। कोई डाउट है तो बताना। Microbial fuel cell are considered a source of sustainable energy. Microbial fuel cell क्यों, ठीक है, they use living organism as catalyst to generate electricity from certain substrates, ठीक है। Living organism, microbial fuel cell microbial है तो लिविंग ऑर्गेनिज्म यूज करते हैं, चलेगा। They use variety of inorganic material substrate. अब देखो माइक्रोबियल फ्यूल सेल है और इनऑर्गेनिक बात, यहाँ ऑर्गेनिक लिखता तो फिर भी एक सेकंड के लिए दिमाग चलता, इनऑर्गेनिक लिख दिया तो इसलिए काट देंगे। तो अब आप देखो यहाँ पे ये वाला स्टेटमेंट को ध्यान देना, ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक यहाँ लिखना आसान था, मतलब ऑर्गेनिक को इनऑर्गेनिक करना आसान था, तो स्टेटमेंट गलत बनाना आसान हो गया, बात समझ रहे हो, तो ये गलत हो गया, ठीक। They can be installed in water waste water treatment plants to cleanse in clean to plants to cleanse in water and produce electricity, सही बात है। माइक्रोबियल फ्यूल सेल ये करता है, तो आंसर क्या हो गया, वन एंड थ्री, आसान सवाल है, ठीक है। माइक्रोबियल फ्यूल सेल इंपॉर्टेंट है, उसको आप देख लेंगे कैसे काम करता है, बस ऐसे मोटा मोटी जानना है, बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जानना है, ठीक है। To meet its rapidly growing energy demand, some opine that India should pursue research and development on thorium, ठीक है, as future fuel of nuclear energy. In this context, what advantage does thorium hold over uranium? क्यों thorium, what are the advantage? Thorium जो है यूरेनियम और इंडिया में थोरियम ज्यादा पाया भी जाता है, ठीक है। Thorium is far more abundant. आपको वेस्टर्न वेस्टर्न ये जो है वहां पे मोनाजाइट सैंड्स मिलते हैं, वहां पे थोरियम की क्वांटिटी ज्यादा होती है, मिलती है मतलब, तो ये तो तय बात है। Thorium is far more abundant in nature than uranium, ये तो तय बात है, वन तो होगा, ये कट गया। On the basis of per unit mass of mined material, thorium can generate more energy compared to natural thorium. ये भी as a matter of fact, मतलब कि यहाँ पे है कि थोरियम का रिएक्शन देखेंगे तो ये पर यूनिट मास माइंड, मतलब कह रहा है on the basis of per unit mass mined mineral, देख रहे हो कितना क्यूरेटेड स्टेटमेंट है, मतलब कि जो भी पर यूनिट, मान लो एक uh, किलो जहाँ से आप माइन करोगे ओरियन यूरेनियम और एक किलो थोरियम, तो जो थोरियम उसमें क्वांटिटी थोरियम का ज्यादा होगा, है ना, तो इसलिए एनर्जी उधर से ज्यादा है, ठीक है। तो on the basis of per unit mass तो ये सही है। Thorium produces less harmful waste compare to uranium, ये भी सही है, थोरियम लेस हार्मफुल वेस्ट करता है, ठीक है, सॉरी। तो आंसर क्या हो गया, वन टू थ्री। देख लेते हैं इसका थोड़ा सा। Although natural uranium contains a small amount of fissile uranium 235, most uranium 238 which is not directly fissile. देखो जैसे फिसाइल आपने फिसाइल जो है अच्छा, फिसाइल मतलब जो डायरेक्टली आप उसको यूज कर सकते हो, तो जो यूरेनियम फिसाइल है यूरेनियम 235, तो वो नेचुरल यूरेनियम बहुत कम अमाउंट में, मतलब यू 235 ज्यादा अच्छा है प्रोड्यूस करने के लिए, तो नेचुरली बहुत कम मिलता है, 238 मिलता है, फिर उसको तुमको बनाना होता है तो एनर्जी लगता है उसमें, ठीक है, breeding process in reactors. Uranium और थोरियम में देखो, यूरेनियम इज रेडियो एक्टिव, ये सब देखना इंपॉर्टेंट नहीं है ज्यादा। Despite having large reserves of coal, why does India import millions of tons of coal? बहुत सारा रिजर्व्स है कोल का, फिर भी इंडिया इंपोर्ट करता है, ठीक है। Why does India import a large amount of coal, ये भी है, ठीक है, ठीक है। तो देखते हैं, it is the policy of India to save its own coal reserves for future and import it for you. देखो कैसा बात बनाया हुआ स्टेटमेंट लग रहा है, है ना, कि भाई अपना यूज नहीं करेंगे, फ्यूचर के लिए रखते हैं और बाहर से मंगवा लेते हैं, तो एकदम मतलब ये एकदम बेकार स्टेटमेंट है। तो वन तो काट दो, है ना, तो वन काटे आंसर आ गया। देखते हैं मोर, अब पढ़ना है फिर भी statement. Most of the coal power plants in India are coal based and they are not able to get sufficient supplies of coal from within the country. सही बात है, सफिशिएंट सप्लाई नहीं है कंट्री से, इसलिए मंगवा रहे हैं। Steel companies need large quantity of coking coal which has to be imported. एकदम सही बात है, आप पढ़े भी स्टील वाले एनसीईआरटी में भी दिया है कोकिंग कोल के बारे में, और हम लोग को इंपोर्ट करना पड़ता है, ठीक है। अब देखो ये इंपॉर्टेंट है, इसको हम लोग देख सकते हैं। Coking coal essential for steel production, scarce in India, needs to be imported to meet the demands of this vital industry, ठीक है। अब देखो increasing heat and carbon content, increasing heat and carbon content. अब इंक्रीजिंग, अब देखो मॉइस्चर कंटेंट ज्यादा होगा तो उसका कार्बन कंटेंट क्या होगा, कम होगा, सिंपल। तो पीएलबीए याद कर लो, पीएलबीए, Peat, lignite, bituminous, anthracite. इसका मतलब क्या हो गया, सबसे अच्छा किसकी क्वालिटी हो गई, एंथ्रासाइट की हो गई। अब देखते हैं, partially decayed plant material in swamps and low heat, मतलब नॉर्मल एकदम ये है, low heat content, low sulphur content. अब देखो ध्यान देना, low sulphur content, limited supplies in most areas, lignite, heat pressure of bituminous soft, इसको ब्राउन कोल बोलते हैं लिग्नाइट को, और बिटुमिनस को सॉफ्ट कोल बोलते हैं। Extensively use as fuel because of its high heat content and large supplies, normally it has a high sulphur content. ध्यान देना, बिटुमिनस में क्या है, हाई सल्फर कंटेंट है, लिग्नाइट में क्या है, लो सल्फर कंटेंट है, ठीक है। एंथ्रासाइट में क्या है, फिर से लो सल्फर कंटेंट, मतलब कि generally low sulphur content, low sulphur content, सिर्फ बिटुमिनस में जो है हाई सल्फर कंटेंट है, ठीक है। एंथ्रासाइट को क्या हार्ड कोल बोलते हैं और बिटुमिनस को क्या बोलते हैं, सॉफ्ट कोल बोलते हैं, ठीक है। So let start with question eight. Which one the following is our characteristic of Indian coal? Indian coal का हाईएस्ट कंटेंट है, सही है। Low sulphur content in general Indian coal का होता है। High low ash fusion temperature नहीं होता, हाई एश फ्यूजन टेम्परेचर होता है। जब कोल के बारे में आप देखेंगे तो ये वाली चीज ध्यान रहती है कि हाई, याद रखिएगा, हाई एश फ्यूजन टेम्परेचर होता है और लो, ये दोनों स्टेटमेंट सही है, तो आंसर क्या हो गया, ए, ठीक है। Consider following step, natural gas occurs in the Gondwana beds. Natural gas Gondwana beds में कोल से एसोसिएट करते हैं, नेचुरल गैस से नहीं। Mica occurs in abundance in Koderma, ये सही है। Dharwar are famous for petroleum, Dharwar, Dharwar petroleum के लिए फेमस नहीं है, वहाँ कोल वगैरह ये सब मिलता है, तो आंसर क्या हो गया, बी। ये थोड़ा सा आप एनसीईआरटी के मैप्स देखेंगे तो ये पता चल जाएगा। इसका देखते हैं, natural gas is primary from sedimentary basin, है ना, वाइल गोंडवाना बेड्स क्या है, natural gas is not specifically found in, ठीक है, सेडिमेंट्री रॉक। कोडरमा लोकेटेड जो झारखंड में है, रिच डिपॉजिट ऑफ माइका के लिए फेमस है। Dharwar is a geological formation not specifically associated with petroleum deposits, है ना। धारवाड़ जियोलॉजिकल फॉर्मेशन, धारवाड़ बेसिन कहते हैं उसको, देख लेंगे, ठीक है, एक बार गूगल करके। आंसर क्या हो गया, B. Which one of the following industries is maximum consumer of water in India? अच्छा, ये काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। थर्मल पावर आप गेस करेंगे तब भी थर्मल पावर मारना चाहिए, ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत सारा पानी लगता है। एक कोई केस भी हुआ था जहाँ पे एक कोई कंपनी थी, वो गंगा रिवर जो है, विक्रमशिला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ना, वहां से पानी उठा रही थी, तो कुछ केस वगैरह चल रहा है, ठीक है, तो वहां से थर्मल पावर प्लांट बहुत सारा पानी खींचता है, ठीक है। This is the end of the session, और uh, कोई भी डाउट वगैरह है तो आप पूछिए, ठीक है। prelims नज़दीक आ गया है तो स्ट्रेस नहीं लेना है, पीवाईक्यू सॉल्व करते रहो, मैं कह रहा हूँ, टेस्ट देते रहो, काम एंड कंपोजर मेंटेन करो थोड़ा, एग्जाम को सोचो, इमेजिन करो एग्जाम को। मैंने बार बार बताया एक टेक्निक है, You relieve the exam, मतलब you think of the exam, मतलब मन में सोचो कि एग्जाम में पेपर मिला, पांच ये एक्सरसाइज करो, that will help you a lot. ठीक है, कोई भी दिक्कत है stay connected and you can connect with me on Telegram और, uh, टीम को बोलना, I will get back to you. ठीक है, thank you very much, thank you for listening, bye.